Welcome back, मैं हूं मानिक पाइक और आज सीखेंगे Google Ads tutorial in Hindi में डिस्कस करेंगे Budget and Bidding के बारे में। सो फ्रेंड, आप जानते हो कि Google Ads campaign चलाने से पहले आपको Budget and Bidding के बारे में आपको अच्छा और शानदार नॉलेज होना चाहिए, नहीं तो आप ज्यादा से ज्यादा पैसा खर्च कर देंगे और आपको बेनिफिट कुछ नहीं आएगा। तो चलिए यही ट्यूटोरियल आपको सीखना है और पूरा जानना है। ये वीडियो इसके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे के सारे जो लॉजिक और इंफॉर्मेशन और जो आपको पैसे खर्च करने के तरीका सारे के सारे इसके ऊपर डिपेंड करते हैं। और आप जानते हैं Budget और Bidding आपको कहां पर मिलेंगे, बस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप देख लीजिए थोड़ा, बस यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कि पिछले वाला वीडियो के अंदर मैंने यहाँ पर आपको डिस्कस किया था ऑडियंस के बारे में और आज डिस्कस करेंगे Budget and Bidding के बारे में। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, और ये पर डे के हिसाब से आपको Budget चलता है, राइट। और ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ज्यादा से ज्यादा एडवाइजर लोग वो गलत कर देते हैं और मैं यही कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। अगर आप बिगिनर हो तो भी आप वीडियो देखिए, अगर आप एक्सपर्ट हो तो भी आप वीडियो पूरा देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बिगिनर टू एक्सपर्ट लेवल के वीडियो आपको per day Google ad video आपको मिलता रहेगा। और ppc क्लास तो जानता हूं मैं, ऐसे आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाता रहूंगा। तो फ्रेंड, Budget इंपॉर्टेंट है, तो देखिए सीख लीजिए और जान लीजिए कैसे आप एक Budget को डिसाइड कर लेंगे, ठीक है। और ए डेली Budget आप कैसे कैलकुलेशन कर लेंगे। ओके सो फ्रेंड, आप देखिए यहाँ पर मैंने एक कीवर्ड मेंशन किया, तो मैं कीवर्ड को थोड़ा सा बड़ा कर दूं, ठीक है। ए तो आपको क्या लगता है कि ये जो कीवर्ड है ये क्लाइंट के लिए है, राइट। क्लाइंट ने आपको क्या सजेशन किया, पैकर्स एंड मूवर्स के लिए आपको काम करना है, राइट। और ये आपका मंथली सक्सेस होता है, मतलब हंड्रेड के मतलब हंड्रेड के से वन मिलियन, राइट। और ये आपका अमाउंट है, पर क्लिक के अमाउंट है, राइट। तो आप एक एड कैंपेन जब चला रहे हो तो Budget कैसे फिक्स करेंगे, मान के चलिए पैकर्स एंड मूवर्स का जो क्लिक है, यही क्लिक के ऊपर आप पर डे हंड्रेड क्लिक चाहते हो, राइट। तो आपको hundred clicks into forty four into seven six, तो आपको बिल कितना होगा, इतना। तो पर डे आपको सिर्फ एक कीवर्ड के लिए आपको four thousand forty six rupees ये करना होगा। तो मंथली बिल आपको कितना होगा, आप जानते हैं गूगल थर्टी पॉइंट जीरो थ्री ऐसे हिसाब से करते हैं। तो चलो मैं और जूम कर दूं क्योंकि आपको और डिटेल्स आपको पता चले, राइट। तो यहाँ पर मैं पहले क्या करता हूँ, four four seven six into thirty point four, ये हिसाब का अगर आपको बिल होगा मंथली तेरह हजार सिर्फ एक कीवर्ड के लिए। पर ज्यादातर ज्यादा लोग क्या करते हैं, ज्यादातर ज्यादा लोग कीवर्ड बहुत सारे ले लेते हैं, उसका प्राइस के हिसाब से बहुत सारे लेते हैं, पर अकाउंट के हिसाब से उसका प्राइस ज्यादा नहीं है। इसलिए आपको पहले छोटा छोटा कीवर्ड और छोटा छोटा कीवर्ड को आपको डिसाइड करना होगा। एक नंबर तो इतना तो मंथली सक्सेस है। और अगर आप यहाँ पर एक लोकेशन आप डाल देंगे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर पैकर्स एंड मूवर्स लिखा और लोकेशन यहाँ पर सर्च कर देंगे और इसके साथ साथ हम दिल्ली कर देंगे, डी एल एस आई, तो क्या होगा, सॉरी मैं पुणे कर देता हूँ, पुणे, तो ये कर दूंगा तो वो आपको जो मंथली सक्सेस है और कम पड़ जाएगा, मतलब हंड्रेड के वन मिलियन से थोड़ा सा एक हजार हो सकते हैं, पांच सौ हो सकते हैं, दो सौ हो सकते हैं, राइट। तो ये सारे के आपको हो जाएगा।
तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर दूं और थोड़ा सा मैं बड़ा कर दूं तो आपको, क्योंकि आपको और डिटेल्स क्लियर हो जाए। और प्लीज मैं बोरिंग क्लास करवाता हूँ, मैं जानता हूँ, फिर भी अगर आपको बोरिंग लग रहा है तो प्लीज लाइक कमेंट करके मुझे बता दीजिए, क्योंकि मैं और अच्छा तरह वीडियो आपको लिए बना पाऊँ, राइट। तो फ्रेंड मैंने कैसे कैलकुलेशन किया, 44 into seven rupees per click के लिए पैकेज एंड मूवर्स के एक कीवर्ड के लिए आपको प्राइस मिल रहा है, राइट। तो यही हिसाब का कितना 100 क्लिक चाहते हैं पर डे, तो आपको कितना खर्च करना होगा पर डे के हिसाब से आपको चार हजार चार सौ छिहत्तर रुपीज। अगर आप मंथली बेस खर्च करना चाहते हैं तो आपको कितना होगा, गुनिए एकक दशक शतक हजार अजुत लोक एक लाख छत्तीस हजार, मतलब एक लाख थर्टी सिक्स। तो मंथली के हिसाब से आपको इतना ही पे करना होगा। यहाँ पर और एक सवाल है, अगर आप 4 दिन के या 5 दिन के या 10 दिन के लिए आप एड कैंपेन चलाना चाहते हो तो हाँ फ्रेंड आप कर सकते हो ये मंथली हिसाब से। तो आपको क्या करना होगा, आप 44 मतलब फोर फोर जो है उसके हिसाब से आप प्राइस लगा दीजिए और सेवन सिक्स इंटू आप 10 डेज के लिए चलाएंगे तो आपको सिर्फ 44,000 होगा, सिर्फ 10,000 के लिए। तो यही आपको प्रॉब्लम हो जाता है। क्या होता है, एड कैंपेन ना आपको सही तरीके से डिसाइड करना होगा। ज्यादा लोगों को एड अच्छा नहीं चलते इसी वजह से कि वो कैंपेन तो लगा देता है पर प्राइस वहां पर उसके अकाउंट के अंदर है ही नहीं। एक नंबर पॉइंट। दो नंबर पॉइंट मैं आपको एग्जांपल दे दूं फ्रेंड, आप जानते हो एग्जांपल देने के लिए मैं आपको एक सिंपल सा लॉजिक, एक छोटा सा स्टोरी बताता हूं। आप कोई रेस्टोरेंट में खाने के लिए गया, ठीक है, आप चाउमीन प्लेट बुलाया, उसका प्राइस है हंड्रेड रुपीज। आप egg roll plate, egg roll के लिए बुलाया, उसका प्राइस है आपको हंड्रेड रुपीज, ठीक है। आप आ, बताया बिरयानी शॉप, बिरयानी के लिए ऑर्डर कर दिया, उसका प्राइस भी आपको हंड्रेड रुपीज। तो तीनों प्रोडक्ट के प्राइस है हो गया आपका थ्री हंड्रेड रुपीज, ओके। पर आपका पॉकेट के अंदर सिर्फ वन हंड्रेड रुपीज है। अब बताइए कि आपको तीनों चीज मिलेंगे? नहीं मिलेंगे ना, आपको सिर्फ एक ही चीज मिलेंगे। एक तो बिरयानी लेना है, नहीं तो आपको रोल लेना है, नहीं तो आपका फ्राइड राइस लेना है। तो आप डिसाइड कर लीजिए कि कौन से वाला प्रोडक्ट आप ले लेंगे। यही हिसाब से एड कैंपेन चलते हैं। अगर आप एड कैंपेन के हिसाब से आप नहीं चला पाएंगे, आपको Budget फिक्स नहीं कर पाएंगे, तो आपका एड कैंपेन अच्छा तरह नहीं चलेगा। और इसके हिसाब से और एक चीज है, अगर आप एड कैंपेन चलाएंगे तो बीड भी अच्छे तरह कीजिए। ये ऑटोमेशन सिस्टम और मॉनिटरिंग आपको करना होगा। मान के चलिए मार्केट के अंदर सिर्फ आप ही अकेला हो जो एड कैंपेन आपका पैसे के हिसाब से आप चला रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आज के हिसाब से फोर्टी फोर रुपीज हो रहा है, पर ज्यादातर अगर ये और भी कंपटीशन बढ़ जाए तो ये प्राइस अपना आप बढ़ जाता है। तो आपको हिसाब से वो बीड भी आपको बढ़ाना होगा। जैसे जब आप एड कैंपेन क्लिक कर रहे हैं तो फोर्टी रुपीज है, पर कुछ टाइम आप देख रहे हैं कि इसका प्राइस मार्केट के हिसाब से फिफ्टी रुपीज करके चल रहा है, तो आपको बीड अमाउंट भी बढ़ाना होगा। इसलिए अकाउंट के आपको ज्यादा से ज्यादा पैसा थोड़ा सा बढ़ाकर रखना है, राइट। ये हिसाब से और कैलकुलेशन के आपका जो बीड अमाउंट है ये चलता है। ये लॉजिक अगर आप समझ जाएंगे तो जल्दी से जल्दी आपको बिजनेस अप्रूव हो जाएगा, जल्दी से जल्दी आपका कीवर्ड भी चलने लगेगा और आप ज्यादा से ज्यादा ट्रैफिक जो है वो आप गेन कर सकते हैं, ले सकते हैं आपका वेबसाइट के अंदर। और एक चीज दोस्तों मैं एक सोल्यूशन दे दूं, अगर आप एड कैंपेन चलाएंगे तो एड जब तक पैसा पेमेंट करेंगे तब तक आपको ऐड चलेगा। पर इसके साथ साथ गूगल और भी एक बेनिफिट आपको दे देता है, आपका वेबसाइट के जो रिलेवेंट ट्रैफिक, जो रिलेवेंसी है, जो एक्यूरेट कीवर्ड के हिसाब से आपको वेबसाइट के अंदर जा रहा है, वो सारे के सारे रिलेवेंट बनने के बाद आपको वेबसाइट का ऑर्गेनिक seo का भी बेनिफिट हो जाता है। इसीलिए ज्यादा से ज्यादा क्लाइंट को यही सजेशन किया जाता है कि अगर आप न्यू वेबसाइट बना रहे हो और आपका वेबसाइट का रिलेवेंसी अभी तक तैयार करने से बहुत टाइम लग जाएगा seo करवाने के लिए, तो सबसे ज्यादा बेनिफिट ये है कि आप एड कैंपेन चलाकर आपका बिजनेस का फायदा ले सकते हो। सो फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि बिडिंग और Budget का जो छोटा सा एक चीज है, पर छोटा नहीं है, बहुत बड़ा है। मैं ये स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो सिखा रहा हूँ कैसे आपको बीड Budget करना है, ये सारे चीज और भी बहुत सारे चीज यहाँ पर सारे के सारे मैं step by step call extension से ए टू जेड में आपको सिखाऊंगा। एक खत्म होने के बाद मैं फिर से दोबारा रिपीट करूंगा डबल करके, और सारे के सारे इंफॉर्मेशन इतना एक्यूरेट इंफॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा कि अब इंडस्ट्री के टॉप लेवल एडवर्टाइजर बनने के लिए आप तैयार हो जाएंगे और कोई भी बिजनेस आप जल्दी से जल्दी call to action lead generate कर पाएंगे आप खुद। तो फ्रेंड साथ रहिए, जुड़े रहिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब करते रहिए और बुरा लगा तो प्लीज कुछ भी दिल से बोल दो, मैं एक्सेप्ट करता हूं। और हाँ फ्रेंड, आप मेरा फैमिली की तरह हो, मैं आपको सपोर्ट करते रहूंगा। और अगर आपको बिजनेस के लिए कोई भी रिलेवेंट क्वेरीज है तो यहाँ पर जो नीचे नंबर देख रहे हैं, ये नंबर से कॉल करके मेरा साथ बातचीत कर सकते हैं। Thank you so much friend, अपनी इंपॉर्टेंट टाइम दे इसलिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।